Hello BAWA LOG, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका मेरे चैनल पे और जो भी लोग अभी ये वीडियो देख रहे हैं उनको दिल से शुक्रिया। तो बाबा लोग, आज का दिन यानी कि 18 जून INDIAN CRICKET HISTORY का बहुत ही सुनहरा दिन है। अब ऐसा क्यों है मैं आपको बताता हूँ थोड़ी देर में। तो <clears throat> क्या हुआ था 18 जून 1983 में, आ, आपको जैसे पता ही होगा 1983 में क्रिकेट का WORLDCUP हुआ था इंग्लैंड में, जिसमें इंडिया जीत गई थी। लेकिन 1983 के WORLDCUP के स्टार्टिंग में इंडिया को बिल्कुल ही अंडरडॉग्स माना जा रहा था। कोई नहीं सोच सकता था कि इंडिया आगे जाकर ये WORLDCUP जीतेगा। तो टूर्नामेंट स्टार्ट हो गया। पहले दो तीन मैच बहुत स्ट्रॉन्ग टीम के साथ थे, जिसमें से एक था वेस्ट इंडीज के साथ। पिछले दो WORLDCUP यानी कि क्रिकेट वर्ल्ड, पहले दो cricket world cup West Indies जीत चुका था, उसके साथ मैच था इंडिया का, तो वो भी इंडिया जीत गया। तो सबको पता लग गया कि इस बार इंडिया कुछ करके जाएगा। तो आते हैं 18 जून के डेट पे। 18 जून 1983 को था INDIA VS ZIMBABWE। तो अब ये मैच क्या था, INDIA VS ZIMBABWE। अगर इंडिया जीत जाता तो सीधा सेमीफाइनल में चले जाता, और अगर इंडिया हार जाता तो उसको वेट करना पड़ता, एक दो मैच और खेलने पड़ते, तब उनकी सेमीफाइनल में जगह पक्की पक्की होती। <clears throat> अब ये मैच तो हुआ, मैच स्टेडियम में जो थे उन्होंने ज़रूर देखा, लेकिन ये मैच कभी रिकॉर्ड नहीं हुआ, ये मैच कभी टेलीकास्ट नहीं हुआ। तो ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि उस दिन बीबीसी का स्ट्राइक था। <clears throat> अब सिर्फ मैच टेलीकास्ट ना होना या फिर आ, किसी रिकॉर्ड ना होना उसको खास नहीं बनाता, खास बनाया INDIAN CRICKET प्लेयर्स ने उस टाइम पे। तो सिनेरियो कुछ ऐसा था कि इंडिया टॉस जीता, बैटिंग सिलेक्ट की। तो जो आप अपनी पुरानी 1983 की CRICKET WORLD CUP की टीम थी, तो सारे sir Sunil Gavaskar sir, Mohinder Amarnath sir, और भी जो प्लेयर्स थे सारे काफ़ी सस्ते विकेट्स उन्होंने गवा दी। फिर एंट्री होती है कपिल पाजी की, यानी कि कपिल देव सर की। और इंडिया का स्कोर कपिल देव सर के आने से पहले था 5 विकेट सिर्फ और सिर्फ 17 रन पर। उसके बाद कपिल देव सर आए। तो कपिल देव सर के आते ही जैसे कि पूरी काया पलट गई वो मैच के। किसी ने नहीं सोचा था कि इंडिया एक रिस्पेक्टेबल स्कोर तक भी पहुंच पाएगा, लेकिन कपिल देव सर ने करके दिखाया। उन्होंने 175 रन्स बनाए उस मैच में, और इन, उनका साथ दिया सैयद किरमानी जी ने, जो उस टाइम विकेट कीपर थे, तो उन्होंने काफ़ी अच्छी पार्टनरशिप की और इंडिया को फाइव फॉर सेवनटीन, मतलब पाँच विकेट सत्रह रन पर खोने के बाद दो सौ छियासठ रन बनाए, सिर्फ आठ विकेट खोने खोई उन्होंने, दो सौ छियासठ रन बनाए और सिर्फ आठ विकेट खोई साठ ओवर में। जी हाँ, मैंने साठ ओवर बोला क्योंकि उस टाइम पे वनडे मैच में साठ ओवर होते थे। और मज़ेदार बात ये थी कि जिम्बाब्वे को उन्होंने 235 पर ही ऑल आउट कर दिया। तो ये मैच जो किसी ने नहीं देखा, जो रिकॉर्ड नहीं हुआ, इसलिए इतना LEGENDARY है क्योंकि कपिल देव सर ने हिस्ट्री रच दी, मतलब इतिहास रच दिया उन्होंने। तो आज मैं Cricket19 में उन्हीं इंडिया 1983 की WORLDCUP स्क्वाड से, उसी Zimbabwe 1983 WORLDCUP squad से वही मैच उसी स्टेडियम में उन्हीं एम्पायर्स के साथ, मतलब कि उस मैच में जो एम्पायर्स थे वही आज मैं Cricket19 में रेप्लिकेट करूंगा। तो मैंने एक सिनारियो सा बनाया है उसमें, तो वही आज जाके खेलेंगे। मैं आपको सीधा ही Cricket19 की स्क्रीन पे जाके सब सारी स्क्वाड्स दिखाऊंगा और आपको वेरीफाई करा दूंगा कि इसमें कुछ भी मतलब फेक नहीं है। मैं बिल्कुल वही मोमेंट रेप्लिकेट करना चाहता हूं जो 1983 में 18 जून को हुआ था, ताकि आप सब भी देख सके, क्योंकि वो मैच कभी रिकॉर्ड नहीं हुआ, कभी टेलीकास्ट नहीं हुआ। तो आप सबके लिए तो बने रहिएगा इस वीडियो में। और एक बात मैं ज़रूर कहना चाहूँगा कि, कि ये गेम है तो एग्जैक्ट रेप्लिकेशन तो मतलब इम्पॉसिबल ही होगा मेरे लिए, लेकिन मैं अपनी पूरी कोशिश करूंगा कि 80%, 70-80% तक इस मैच को मैं रेप्लिकेट करूं, ठीक है। तो क्या करना है आपको, एक ही काम है, आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक का बटन दबा दीजिए, अपने दोस्तों को भी दिखाइए वीडियो, उनको भी दिखाइए कि ये कितना बड़ा हिस्ट्री का पार्ट आज मैं खेलने जा रहा हूँ अपने वीडियो में। और जाते आते सब्सक्राइब का बटन ज़रूर दबा दीजिए, वो लाल दिख रहा है लेकिन वो खतरे की घंटी नहीं है, घंटी ज़रूर दबा दीजिएगा, उसके साथ में नोटिफिकेशन आपको आ जाएगा। तो चलते हैं सीधा वीडियो पर, शुक्रिया। हेलो BAWA LOG, मैं आ चुका हूं अपनी गेम की होम स्क्रीन पे। तो सीधा चलते हैं सिनेरियो मोड पे, क्योंकि मैंने सारी सेटिंग वहां पे करके रखी हुई है। तो सिनेरियो मोड स्टार्ट करेंगे, सीधा क्लिक करता हूं सिनेरियो मोड पे। अब मैंने जो सिनेरियो बना के रखा है उस पर क्लिक कर दूंगा सीधा। तो अभी मैं आपको स्कोर कार्ड दिखाता हूं। स्कोर कार्ड में पूरी स्क्वाड्स जो होंगी वो भी मैं आपको दिखाऊंगा और फिर आपको विश्वास हो जाएगा कि इस वीडियो में कोई झोल झाल नहीं। आपको ये पता लग जाएगा कि ये मैच का स्टेडियम भी वो है, मैच के एम्पायर्स भी वो हैं जो 1983 के WORLDCUP के मैच में INDIA VS ZIMBABWE के मैच में थे।
तो सीधा लेके चलता हूँ, प्रोसीड करता हूँ और अभी तक का आपको सिनेरियो मैं डिक्टेट कर दूंगा बिना किसी देरी के। तो बाबा लोग, मैं आपको स्कोर कार्ड दिखाने जा रहा हूँ। जो ओरिजिनल उस मैच का स्कोर कार्ड था, इंटरनेट से पिक्चर खींच के मैं यहीं कहीं आपको दिखाने के लिए ज़रूर लगा दूंगा। फिलहाल मैंने सिनेरियो जो क्रिएट किया है वो एक बार मैं आपको समझा देता हूँ जल्दी से। तो सिनेरियो कुछ ऐसा है कि India are five for fifteen runs और Kapil Dev sir has come out to bat and with Roger Binny he has to create some partnership to take India further. अब uh, कपिल सर ने उस मैच में 175 रन्स बनाए थे। मैं पूरी कोशिश करूंगा कि मैं भी उनकी इनिंग्स रेप्लिकेट कर सकूं, लेकिन कुछ इधर उधर हो सकता है, तो प्लीज़ प्लीज़ uh, समझिएगा उस सिचुएशन को। और <clears throat> मैं आपको बॉलर्स की हालत दिखा देता हूँ। सिर्फ अभी तक दो बॉलर्स ने बॉल किया है, पी रोशन है और के करण है। 12.1 ओवर्स के बाद ही जो है कपिल देव सर उस मैच में बैटिंग करने आए थे। फिलहाल ये है इंडिया का स्क्वाड। जब जिम्बाब्वे बैटिंग करेगा तो मैं उसके स्क्वाड की भी पिक्चर्स और उसके स्क्वाड के क्या रन्स रहे थे तो वो सब भी मैं डालूंगा। अगर आप अभी कंपेयर करेंगे कि जो ओरिजिनल स्कोर कार्ड में सुनील गावस्कर सर के, क्रिस श्रीकांत के, मोहिंदर अमरनाथ के, संदीप पाटिल जी के और यशपाल शर्मा के जितने रन्स थे वो सेम होंगे, क्योंकि मैंने एक सिनेरियो क्रिएट किया है तो उसमें एक ऑप्शन मिलता है। तो अब मैं सीधा ही बैटिंग करूंगा कपिल देव सर की इनिंग से। तो मैं बिना किसी देरी के स्टार्ट करता हूं। आप प्लीज़ वीडियो पूरी देखिएगा और बने रहिएगा इस वीडियो में।
Start running in.
पहली बॉल खेलेंगे, रॉजर बिनी है स्ट्राइक पे, Kapil Dev sir non striker end पे है। कवर ड्राइव खेलने की कोशिश करूंगा, लेकिन बॉल ऑफ में है इसलिए कुछ नहीं करूंगा। कपिल देव सर ने आते ही एक बाउंड्री लगा दी है कवर ड्राइव से और सीधा चलते हैं आगे, देखते हैं कि क्या होता है।
This bowler really can get these spinners to Let's see how.
John ट्रैकी John ट्राइकोस बॉलर आ चुके हैं बॉलिंग करने के लिए और धीरे धीरे आगे
Gone. Great catch, quick reactions and safe hands.
यहाँ पे रॉजर बिनी सर आउट हो चुके हैं। मैं कुछ नहीं कर सकता गाइस, उस मैच में तो इन्होंने 22 रन मारे थे, लेकिन अब मुझे आगे खेलना ही पड़ेगा क्योंकि सिनेरियो मोड है और कुछ नहीं कर सकते हम। लेकिन हम कपिल देव सर से ज़रूर 175 रन बना के जाएंगे, ये मेरी गारंटी है। रवि शास्त्री सर आए हैं, इन्होंने एक रन मारा था उस मैच में, लेकिन हम कोशिश करेंगे कि इससे अच्छा खेल सके। जो मेन इनिंग्स है वो कपिल देव सर की और सैयद किरमानी जी की है, तो देखते कि हम वो रेप्लिकेट कर सकते हैं कि नहीं।
What a shot by, what a shot by Ravi Shastri sir. आते ही कवर ड्राइव खेल दी है। इनको पता है कि कैसे खेलते हैं, तभी आज इंडिया, आज इंडिया टीम की सिचुएशन इतनी अच्छी है टेस्ट CRICKET में, ओडीआई CRICKET में और टी ट्वेंटी CRICKET में। तो बाबा लोग, आज मैं कोई फालतू के जोक मारूंगा नहीं क्योंकि बहुत ही सीरियस मैच है। मैं इसको बिल्कुल रिस्पेक्ट के साथ खेलना चाहता हूँ और आप प्लीज़ देखिएगा पूरी वीडियो, आपको मज़ा आएगा। मैं आपको और भी इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग बातें बताऊंगा हिस्ट्री की, INDIAN CRICKET के। What a fabulous six. Kapil Dev sir ने एक और सिक्स हिट कर दिया है, तो बहुत ही अच्छा लग रहा है देखते हुए। जिम्बाब्वे की सिचुएशन अभी बहुत ही स्ट्रांग है। तो बाबा लोग, मैं आपको एक चीज़ बताना भूल गया, आप अपने टॉप लेफ्ट कॉर्नर में देख सकते होंगे कि ये मैच टर्न ब्रिज वेल्स में खेला जा रहा है। तो 1983 का जो INDIA VS ZIMBABWE का मैच हुआ था वो भी टर्न ब्रिज वेल्स में खेला गया था। तो मैं बिल्कुल मतलब, अ, कोई, अ, अ, कमी नहीं रखना चाहता इस रेप्लिकेशन में, तो बस आपको बता रहा था जल्दी से। What a fabulous shot through the mid wicket. Kapil Dev sir is on fire और उस मैच में भी ये फायर पे ही थे बिल्कुल।
Great shot.
तो आगे देखते हैं कि क्या होता है। क्या शॉट खेला है यार, क्या शॉट खेला है। आज मेरी भी एनर्जी कुछ ज़्यादा ही है। आ, मैं वाइट पाउडर खा के आया हूँ जिसको ग्लूकोज बोलते हैं, और कुछ मत समझिएगा। और एक और कवर ड्राइव सर ने मार दी है। तो क्या बिल्कुल बैट के मिडल से लगा है यार, क्या वो है। तो बाबा लोग, आप सोच रहे होंगे कि ये वनडे मैच है तो इसमें जर्सीज वाइट क्यों है। तो अगर आपको शायद पता होगा कि उस टाइम पे जो वनडे मैचेस होती थी उसमें भी जर्सीज वाइट ही होती थी। तो यहाँ पे हमने 4 बॉलों पे 4 चौके मार दिए, पता नहीं कि जिम्बाब्वे क्या कर रहा है। और हमने 50 रन की पार्टनरशिप रवि शास्त्री सर के साथ कंप्लीट कर ली है। Ravi Shastri has moved on to 21 off 13 balls. Kapil Dev sir has moved on to 37 off just 12 balls. और हमने एक और सिंगल ले लिया है जिससे कपिल देव सर स्ट्राइक पे आ चुके हैं।
One run there.
क्या शॉट खेला है, क्या शॉट खेला है कपिल देव सर ने। तो अब मैं गाली नहीं दूंगा, लेकिन कपिल देव सर ने डैश ही फाड़ दी। Kapil Dev sir has moved on to 43 runs off just 15 balls. मतलब ये एग्जैक्ट रेप्लिकेशन तो नहीं हो रहा, लेकिन फिर भी कपिल देव सर रन बना रहे हैं और वही चाहिए। और हमें थोड़ा सा माहौल चाहिए उस मैच का, और अब हम जिम्बाब्वे को हरा के ही रहेंगे। तो बाबा लोग, मुझे पता नहीं मेरी गेम क्रैश ही हो गई बीच में, और शायद आपको तो फ़र्क नज़र नहीं आएगा, लेकिन मेरी गेम ही बीच में क्रैश हो गई थी और लॉग आउट हो गया मेरे अकाउंट से। तो अब मेरे को सारा फिर से ठीक करना पड़ा और अब हम मैच में बीच में आ चुके हैं फिर से। अ, तो <clears throat> The score is India 19.1 overs के बाद इंडिया 91 पे है और 6 आउट हो चुके हैं। कपिल देव सर 48 रन्स पे है और सिंगल ले लिया है उन्होंने, अब 49 पे आ चुके हैं वो। What a घटिया सा शॉट खेला, लेकिन बहुत ही अजीब सा शॉट खेला, लेकिन कपिल देव सर की हाफ सेंचुरी कंप्लीट होते हुए और अब हम नाचेंगे। या तिरपन रन बना लिए हैं कपिल देव सर ने और आगे देखते हैं कि क्या होता है।
Hit that hard and
जो पिछला इतना अजीब शॉट था, ये शॉट बिल्कुल ही परफेक्ट था और क्या ही बोले, मतलब कि हम तो सीधा उड़ते ही जा रहे हैं, उड़ते ही जा रहे हैं। अब थोड़ी सी पेस स्लो करेंगे ताकि थोड़ा सा टिकेंगे हम, वरना फ्लो फ्लो में आउट भी हो जाते हैं। लीव कर देंगे।
Lets that go through to the keeper.
अनफॉर्चुनेटली मुझे रवि शास्त्री सर को आउट कराना पड़ेगा। गलती से मैं कहीं कपिल देव सर को ही आउट ना करा दूं। इनसे तो हम मज़े से खेलेंगे, चौके छक्के भी मारेंगे और छक्का बोला है तो छक्का मार देते हैं। सीधा ही छक्का चला गया है ये। टाइमिंग मेरी, हाँ छक्का चला गया है।
Right out of the middle of the bat. Glorious six.
कुछ टाइम को मेरे को लगा कि आउट हो चुका है। कपिल देव सर की शक्ल बिल्कुल वैसी ही है जैसी उनकी उस टाइम पे थी। बिल्कुल वैसी तो नहीं बोलूँगा, लेकिन एट्टी परसेंट मैच करती है। What a fabulous straight drive by Kapil Dev sir, और मज़ा ही आता है इनकी बैटिंग देख के। आ, मतलब जो भी मैच मैंने इनके रिकॉर्डेड देखे हैं, आ, इनकी जो क्लास है वो तो अल्टीमेट ही है। मतलब he is a allrounder, I think one of India's best allrounders as a legend. मतलब कि क्या ही खेलते थे यार ये। Every time India were in a difficult position, मतलब अपना पूरा आ, ये झोंक देते थे, अपनी पूरी एनर्जी झोंक देते थे ये गेम में।
Quick to react and takes it.
और हमने रवि शास्त्री सर को आउट करवा दिया है। मतलब मैं ऐसा करवाना नहीं चाहता था, लेकिन सिनेरियो मोड है, मतलब थोड़ा सा रेप्लिकेशन करना है, इस वजह से मेरे को कराना पड़ा, क्योंकि सैयद किरमानी जी ने भी बहुत अच्छी इनिंग्स खेली थी। तो अगर मैं सारे रन रवि शास्त्री सर से बना देता तो आगे कुछ नहीं बचता करने के लिए। तो अभी सैयद किरमानी जी आएंगे, लेकिन अभी फ़िलहाल तो मैं आ, मदन लाल सर को, इन्होंने भी बड़ी अच्छी इनिंग्स खेली थी, मतलब एज अ बॉलर इन्होंने भी काफ़ी बीस रन, I think बीस रन बनाए थे, आ, याद नहीं है फ़िलहाल मेरे को, लेकिन काफ़ी अच्छी इनिंग्स खेली थी। तो मदन लाल सर आ रहे हैं अब, इनके साथ थोड़े रन बनाएंगे और फिर आगे देखते हैं कि क्या होता है। Syed Kirmani has come out to bat. हमें विकेट लूज ना करते हुए दो सौ छियासठ रन बनाने ही पड़ेंगे भाई लोग।
नहीं, मैं रन नहीं लूँगा जब तक मेरे को पूरा पक्का नहीं होता, मैंने एक्स दबाना ही नहीं है रन लेने के लिए। Kapil Dev sir has moved on to 80 off just 47 balls. क्या हम शतक बना पाएंगे? बिल्कुल बनाना ही पड़ेगा, हमें 175 रन बनाने हैं। एक
Very nice there from Butcher.
ओ भाई किस्मत थी यार, ये क्या कर रहा हूँ मैं यार, मतलब जान हलक में आ गई थी अभी यार।
Nice running there.
विकेट कीपर ने पकड़ा होता तो, तो मैं आउट था। साला दो रन लेने ही नहीं है बहन चोद।
Absolutely middled that. Oh, what a nice catch.
तो बाबा लोग हमने फकअप कर दिया है। कपिल देव सर आ, मतलब नब्बे पे ही आउट करवा दिए हमने। चूते हैं हम बहुत बड़े, मतलब यार मैं क्या करूं यार, ये तो सिनेरियो हो ही नहीं पाया। लेकिन हम, मैंने आपको बोला था कि बहुत मुश्किल है एग्जैक्ट रेप्लिकेट करना। नब्बे रन की भी पारी बहुत बड़ी होती है। आ, बलविंदर संधू जी जो हमारे आखिरी आखिरी प्लेयर हैं उनको बुलाऊंगा और देखते हैं कि क्या होता है।
Sandhu, the new batsman, arrives at the crease.
कोशिश करूंगा कि आ, मतलब उतने रन पे तो पहुंच ही जाऊं, दो सौ छियासठ रन बनाने हैं। इस आ, बलविंदर संधू ने भी आते ही फोर खेल दिया है। यार मेरे को बहुत दुख हो रहा है गाइस, मतलब मैं बिल्कुल रेप्लिकेट करना चाहता था, मैंने पूरी कोशिश की थी, लेकिन यार आउट हो गया यार। मैं मतलब बहुत केयरलेस हूँ यार मैं इस गेम में।
Takes a risk, but maximising.
दो लगातार छक्के मार दिए हमने यार, मेरा कमेंट्री करने का भी मूड ऑफ हो चुका है। लेकिन हम दो सौ छियासठ रन बना के रहेंगे जिम्बाब्वे वालों की माँ की चूत। और आगे देखते हैं कि क्या होगा। अब तो मैंने बिल्कुल ही रौंद देना है इन्हें और देखते हैं कि आगे क्या होता है।
Solid stroke there for four.
India have moved on to 211 off just 9 wickets. Just क्यों बोल दिया पता नहीं मैंने, 9 विकेट्स बहुत ही बड़ी चीज़ होती है। और Syed Kirmani is playing the innings of his life, मतलब कि सीधा ही जो इनिंग्स हम मतलब कपिल देव सर से नहीं खेल पाए वो अब सैयद किरमानी सर खेल रहे हैं।
Absolutely hammered that one. Pace totally ineffective.
तो इंडिया तो टू सिक्सटी सिक्स पे मैं पहुंचा के रहूंगा। Syed Kirmani is on forty, forty nine off just twenty two balls. हम छक्के के साथ ख़त्म करेंगे अपना पचास। छक्का नहीं मारा, चौका मार दिया, मेरी बेइज्जती कर दी सैयद किरमानी जी ने, लेकिन फिर भी a well deserved 50 from Syed Kirmani ji.
This has been a roaring performance.
तो बाबा लोग, हमारा स्कोर हो चुका है 245 फॉर 9। हमें सिर्फ चाहिए 21 रन और चाहिए। और क्या स्ट्रेट ड्राइव खेली है सैयद किरमानी जी ने, जो मतलब इनिंग्स कपिल देव सर से हम नहीं खेल पाए, मतलब मेरी गलती है और किसी की गलती नहीं है, वो मैं सैयद किरमानी जी से खेल रहा हूँ, तो थोड़ा बहुत इधर उधर हो गया है सिनेरियो में, तो गाइज माफ़ कर दीजिएगा मेरे को, मैं बार बार आपसे माफ़ी मांग रहा हूँ क्योंकि गलती मेरी है, मुझे पता है। एक और स्ट्रेट ड्राइव, Syed Kirmani ji ने कपिल देव सर का बैट बोरो किया है और <clears throat> अब वो खेलते ही जा रहे हैं।
Middle of the bat.
मतलब कि बलविंदर संधू जी ने भी बहुत अच्छे से संभाला हुआ है इनिंग्स को। अ, अभी हमें 13 रन और चाहिए, फालतू का कोई भी रन हम नहीं लेंगे। कहे इतनी बार फालतू का रन लेके आउट हुआ हूँ, इतनी बार फालतू का शॉट मार के आउट हुआ हूँ मैं कि, कि मैं क्या ही बोलूँ यार, मतलब कि करियर मोड में भी ऐसा ही होता है मेरे साथ। तो बाबा लोग, हमने अपना टारगेट के लिए सिर्फ एक रन बचे हैं, एक रन बचा है टारगेट ख़त्म करने के लिए, और वो अब हो जाएगा।
Perfect technique and placement.
यार ये कैसा शॉट था यार, एक बार दिखा दो यार, रिप्ले दिखा दो एक बार, क्या शॉट था यार। तो बाबा लोग, हमने अपना टारगेट कंप्लीट कर लिया है। मैं यहीं पे मतलब कि, अ, जो है इंडिया की इनिंग्स एंड कर दूंगा, मैं सिमुलेट कर दूंगा, नेक्स्ट इनिंग्स देखते हैं हम। तो बाबा लोग, सीन कुछ ऐसा है कि हमने 49 ओवर्स खेले और हम ऑल आउट हो गए। अ, सैयद किरमानी जी ने, मतलब मैंने 266 फॉर 9 के बाद मतलब मैंने खेलना छोड़ दिया रेप्लिकेशन के लिए ताकि आपको बिल्कुल ओरिजिनल लगे। तो उसके बाद मतलब जो मैंने सिमुलेट किया तो 337 पे मतलब ऑल आउट हो गई इंडिया। तो अब ZIMBABWE को 337 बनाने हैं। अ, जो इंडिया की मेन बैटिंग थी वो तो हमने देख ही ली, और कपिल देव सर ने 90 बनाए। इस मैच के हीरो जो रेप्लिकेशन का मैच था वो, अ, सैयद किरमानी जी हो गए। कोई बात नहीं, कपिल देव सर और सैयद किरमानी जी दोनों ने अच्छी बैटिंग की। मैंने आपसे पहले बोला था कि ये मतलब थोड़ा सा मतलब इम्पॉसिबल है एग्जैक्ट रेप्लिकेट करना, तो मैंने अपनी पूरी कोशिश की है। स्क्वाड्स पूरी वो हैं दोनों की। तो बाबा लोग, अ, मतलब कि ZIMBABWE की बैटिंग आ चुकी है। तो मतलब इस सिनेरियो का मेन मोटिव यही था कि आप इंडिया की जो दम-, धमाकेदार बैटिंग थे वो देखिए। तो मैं ZIMBABWE की पूरी इनिंग सिमुलेट कर दूंगा और उसके बाद मैं आपको स्कोर दिखाऊंगा पूरा कि कैसे हम जीते कि नहीं जीते। ऐसा भी हो सकता है गाइस, सिमुलेट करके ऐसा भी हो सकता है कि हम हार जाएं, लेकिन इस, अ, इनिंग्स का मेन, इस वीडियो का मेन मोटिव यही था कि आप, अ, इंडिया की, अ, पूरी उस सेटिंग में 1983 वाली सेटिंग में आप वो वीडियो, अ, मतलब एंजॉय करें, इंडिया की बैटिंग एंजॉय करें। कपिल देव सर और सैयद किरमानी जी की मतलब आप जो इनिंग्स है वो आप मतलब एंजॉय करिए। तो अब मैं आपको डायरेक्ट मतलब इस मैच में हम मैं आपको इंडिया की बॉलिंग नहीं दिखाऊंगा क्योंकि वो काफ़ी बोरिंग हो जाएगा और वीडियो भी काफ़ी लंबी हो जाएगी। तो मैं जल्दी से सिमुलेट करता हूँ पूरी इनिंग्स ZIMBABWE की, आपको स्कोर दिखाता हूँ और देखते हैं कि इंडिया जीतती है कि नहीं। ओरिजिनलिटी में तो इंडिया बिल्कुल जीत गई थी, 235 पे ही ऑल आउट कर दिया था ZIMBABWE को।
तो BAWA LOG, ZIMBABWE की इनिंग्स ख़त्म हो चुकी है और स्कोर कुछ ऐसा है। इंडिया के स्कोर मैंने आपको दिखा दिया था, 337 पे ऑल आउट हो गई थी, लेकिन ZIMBABWE को इंडिया ने 148 पर ऑल आउट कर दिया है, जिसमें से 3 विकेट मदन लाल जी ने ली हैं, दो विकेट, तीन विकेट एक्चुअली रॉजर बिनी ने ली हैं और बाकी आपको जैसा कि स्कोर दिख रहा है कि 148 पे ZIMBABWE ऑल आउट हो गई है। तो आशा करता हूँ कि आपको ये सिनेरियो मोड और ये LEGENDARY MATCH की सीरीज़ अच्छी लगी होगी। आगे भी अगर आप चाहते हैं कि मैं ऐसा ही वीडियोस करूं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और जाते आते वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दीजिए, वीडियो को शेयर ज़रूर करिए दूसरे लोगों के साथ, और जाते आते सब्सक्राइब का बटन ज़रूर दबा दीजिए, उससे मेरी बहुत हेल्प हो जाएगी। और बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिएगा, आपको मेरे आगे की आने वाली वीडियोस का ज़रूर से अंदाज़ा हो जाएगा उससे। तो चलते हैं और मिलते हैं अगली वीडियो में। Bye bye.